भारती जंता party के कई साथी ऐसे ग्जिट पोल में शामिल हैं वो और उनकी संस्थाइं भारती जंता party के लिए बूत बेंजेमेंट का भी काम करती हैं समय समय पर बूत की जानकारी भी देती ही जिन FAYSES में चुनाओ ख्तम होता चला जाता जाता बिजली कहा ती और ये भी हो सकता है कि धीरे धीरे काउंटिंग करें और रात में बिजली कुल करें कि काउंटिंग को धीमे धीमे करें और रात में बिजली कुल करें दुनिया में डंका बजाने की बात करने वालों का ही ढोल पिट गया विकास वर रोजगार के जूटे आकड़े देकर ठगा EDCVI IT इंकम टेक्स को सरकार बनाने बचाने और चलाने के लिए इस्तेमाल किया केर फंड के नाम के आगे पी-म के नाम का इस्तेमाल करके बाद में हिसाब देने से मना कर दिया अपरादियों को शामिल करने उनके क्रत्यों पर परदा डालना और सबसे खराब बेवार की जाने के लिए रिकॉर्ड बना देश का युवार फिर से कफन सर पर बांद का कह रहा है मेरा रंग दे बसंती चोला धन्यबाद देता हूँ कि इतने सुबह बलाने पर आप सबी यहां पर आए हैं हलांकि चुनाव खतम हो चुका है और बहुत सारे एक्जिक पोल तरह तरह की जानकारी दे रहे हैं मैं आपके बीच में आपके माद्यम से कुछ बातें रखना चाहता हूँ मैं शुरुआत करता हूँ कि जितनी उचाई पर जागर करती है पतन उतना ही बड़ा होता है उसका पतन भाजपा कई दोशों के लिए जमिदार है समाजिक रूप से भाजपा ने देश में सोहाद बिगाड़ा माभाईचारा खतम किया जाती के खिलाफ जाती संपर्दाई के खिलाफ संपर्दाई लड़वाया समिधान द्वारा दिये गए आरच्छर को साजिशन खतम करने के लिए बिरुजगारों से चल किया पेपर लीक कराए देश के लिए आगे बढ़कर लड़ने वालों की बहन बेटियों के लिए जानबूश कर अपने मंत्रियों से अफशब्द कहलवाए महिलाओं के प्रत्य अपराद बढ़ाए मनी पर हातरस, महिला पहलवान, पिषड़े दलित लवसंक वादिवासियों पर तैस्चार और सबसे खराब बिवार की जाने के लिए रिकॉर्ड बना आर्थिक रूप से इलेक्टरल बॉन्ड का एतिहासिक भेस्टाचार किया इलेक्टरल बॉन्ड के मादियों से पैसा कमाने के लिए मुनाफ़ा खोरी को बढ़ावा दिया जिसने महगाई को बढ़ाया अपने फाइदे के लिए भाचपा ने जनता पर बेहताशा महगाई थोप दी नोडबंदी से वैपार कारोबा चौपट कर दिया ब्रस जीस्टी से छोटे दुकंदार तक को मंदी का शिकार मना दिया किसानों की जमीन हरपनी चाही काले कानून लाने चाहे खाद की बोरी की चोरी की लावकारी मूले नहीं दिया 35 सालों की सबसे बड़ी ब्रोजगारी में देश को धके ला महंगाई से गरीब को और गरीब बना दिया अमीरों के अर्वों के लोन माफ किये लेकिन किसानों के डिड़ के लिए आत्मत्या के लिए मजबूर किया दियाज की दनें घटाकर मद्द्वर की बचत को बिकार कर दिया बैंकों में तरह तरह के चार्ज और पेनल्टी से लोगों के खाते दीमक की तरह अंदर ही अंदर खा गए बैंक लोकरों के नाम पर जिम्यदारी से पल्ला जाड लिया नेतिक रूप से चंदे तक का पैसा खा गए केर फंड के नाम के आगे पी-एम के नाम का इस्तिमाल करकी बाद में हिसाब देने से मना कर दिया अपरादियों को शामिल करने उनके क्रत्यों पर परदा डालना जैसे मनी पुर में अपने संगी सातियों द्वरा बीटी के साब मानवे बिवहार में बी-एच्वी चात्र अबर्तता कांड में खीरी किसान हत्या कांड में हात्रस की बीटी के बलातकार हत्यावा कांड में जहां मा बीटी को जोबडी में जन्दा जला कर मार डाला ऐसे अंग्रित उधारण है शारिय रूप से देखे तो भाजपा लोगों के शरीर स्वास से भी खिलवार किया उसके भी दोसी है बाजपा ने बिना जांच परखे जानलेवा वैक्सिन लगवाई कमिशन खाकर गलत दवाईयों को पास करके लोगों का जीवन खत्रे में डाला इसका सीधा असर जन्ता की शेहत पर पड़ेगा और आने वाले पीडियों की तंदुरुस्ती पर भी बाजपा पीडियों पर प्रहार की दोशी ही भी है मनो विग्यानिक रूप से लोगों की दिल और दिमाग में जानलेवा वैक्सिन लगवाने के बाद बीमार होने पर डर वैठा दिया महिलाओं के अंदर असरक्षा का भाव घर कर गया युवा अनिम्प्लोईमेंट या अंडर अनिम्प्लोईमेंट से डिप्रेशन का शिकार हुआ रादने तिर रूप से चंडिगड के मेर चुना में कैमरे के सामने धानली की चुनुईर सरकारे गिराई खरीद फरुक्त का नकारतम स्यासत को जायज ठहराया परिवारिक रूप से रानेतिक फायदे के लिए परिवारों को लड़वा दिया भाई के खिलाब भाई को मानसिक रूप से भाजबा ने अपने इस समर्दों को हिंसक बनाया मौब लिंचिंग को मानसिक रूप से साही ठहरानी की साजिश की अपरादिक रूफ से ऐसे लोगों को मंत्री पद दिया और बनाई भी रखा जिन्होंने किसानों की हत्या की जो महिलाओं पर एत्याचार सोशन के दोशी है नियाले तक में अपने लोग पिछले दर्वाजे से सेट किये नयाई दीशों से खुलकर एक विजाधारा विशेश के लिए बियान दिलवाई नयाई दीशों को राजनिदिक पदों पर लालस देकर कानून तक को अपनी भरसों से मेला कर दिया यही काम युनिवर्स्टी कॉलेज स्कूलों में किया नौकर शाही में लेटरल इंट्री के बहाने यही धान लिकी योजना आयोग खतम किया EDCVI IT इंकम टेक्स को सरकार बनाने बचाने और चलाने के लिए इस्तेमाल किया जूटे आकनों से देशों दुनिया को चला जिससे अंतराश्य इस्तरपर भारत को विकाशील देशों की श्रेडी से बाहर करने की बात से देशों को देश की शर्मिंद की जहिलनी पड़ी विदेशों में बैठे भारतियों को अपमान जहिलना पड़ा दुनिया में डंका बजाने की बात करने वालों का ही ढोल पिट गया विकास वर रोजगार के जूटे आकड़े दे कर ठगा समयधानिक रूप से समयधान को पहले कमजोर करने पर बदल कर धीदेदे खतम करने की साजिश ही नहीं अपने लोगों से शर्याम कहलवाया भी लोगतांतिक रूप से जनतंत्र को मनतंत्र में बदलने का दुशास किया वक्तिकों विवस्ता से बड़ा बनाने और बताने का दुश्पजार कर लोगतांतिकी भावना का अपमान किया चुनाव के नतीजों को कुछ भर्ष्ट मीडिया करमी और अधियकारियों की मिली भर्ष्ट से बदला भी और आगे भी इस चुनावी घपले को जारी रखने का श्रणत्र रचा भाजपा ने इनी सब कारणों से देशवासियों की जिन्दियों को खत्रे में डाल दिया है साथी भाजपा ने अगनीविर जैसी अल्प कालनेक भर्ती जो देश की सुरक्षावा सीमाओं से समझोता करके देश को खत्रे में डाल दिया है भाजपा का जूटा राष्टवाद चीन की घुसपैट से रजांगला मेमोरियल जैसे शहीद दों के बल्दान के समरत तक नहीं बचा पाए भाजपा के वर्ज नीतियां बीते कल के लिए नीवल की भविस्त मेवी देश की रच्छा के लिए असमर्थ वाक्षम है इसलिए जनता इस बार गांदी जी को याद करते हुए करो या मरो की तरह आंदोलित हो गई है और अपने और अपने देश के भविस्त बचाने के लिए नया सुतनता आंदोल लड़ने के लिए तयार बैठी है जनता सुतनता सिनानियों की तरह बलदान करने के लिए तयार है क्योंकि भाजपा काल में उसका जीवन तो वैसे ही दूबर हो गया है जनता की सकाराद्मक सकृताय से देश नकाराद्मक ताकतों से आजाद होने जा रहा है देश प्रेमी 140 क्रोड जनता की शक्ती के आगे भस्ट और संखीर सोच के चंद देश विरोधी लोग टिक नहीं सकते देश का यवार फिर से कफन सर पर बाहन का कह रहा है मेरा रंग दे बसंती छोला मैं कहना चाता हूँ इंडिया की जीत देश और देश की जनता की जीत साबित होगी जहिन आप सब का बहुत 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 है हम और आप पूरे जनता के बीच में थे पूरे चुना भर और इतनी तप्तिव गर्मी में भीशन गर्मी में लोगों ने इस लोकतंत को सम्विधान को मजबूत बनाने के लिए मद्दान किया कहीं भी किसी जहे पर ऐसा नहीं दिखा कि भारती जनता पार्टी के समर्थन में लोग आया हूँ उनके टेंट खाली थे मेदान खाली थे और इसमें से कई साथी ऐसे जो एक्जिट पॉल में शामिल हैं वो और उनकी संस्थाएं भारती जनता पार्टी के लिए बूत मेंजमेंट का भी काम करती हैं समय समय पर भूत की जानकारी भी देती हैं जो सवाल हम से आप पूछ रहे हैं वो सवाल मेरे मीडिया कर्मियों से ये भी है कि उन लोगों से भी पूछें कि जो एक्जिट पॉल वाली संस्थाएं और एजनसियां हैं क्या वो भाती जिन्ता पार्टी के लिए पिछले कई वर्सों से अच्छे बताओ यहां बैठका के मना कौन करेंगे बताओ यह होने दो अब जो होगा वो अच्छा ही होगा सबसे पहले आपको इन्वैट के जाएगा यह क्यों बता आपके स्वास बहतर हो इसके लिए अमूल ने भी अपने दूद की कीमत बढ़ा दी है आपका स्वास बहतर हो इसलिए अमूल के लोगों ने भी कुछ दो रुपए बढ़ा दिये अब पराग भी बढ़ा देगा तो आगिकर इसलिए मैंने कहा कि इन्हों ने अपने लोगों को मुनाफ़ा कमाने के लिए महंगाई का बढ़ाने का काम किया है अपने लोगों को मुनाफ़ा कमाने दे रहे अखिरा मुनाफ़ा किसके पास जा रहा है मुनाफ़ा हो महंगाई का हमने हमेशा उदार दिया याद हो आपको पाढ़ लेजिए बिस्किट पैकेट का कि उन्होंने अपना मुनाफ़ा कमनी होने दिया चाहे उन्हें पैकेट का बिस्किट हटाना पड़ जाए चुनाव खतम हो गया हर चीज बहेंग होगी आप बताओ बिजली कहीं मिल ली थी जिन फेजिस में चुनाव खतम होता चला जा जा था बिजली कहा थी और ये भी हो सकता है कि धीरे धीरे काउंटिंग करें और रात में बिजली कुल करें नहीं चुनाव के लिए बोल ला हूँ मैं कि काउंटिंग को धीमे धीमे करें और रात में बिजली कुल करें ये मैंने पढ़ लिया एक कॉपी नहीं बाट गो जली कॉपी पढ़ने ये भी लेट आए हैं गंशे तो समाजबांदी लग रहे हो ने एक ही बात है अरगनण जी को जानते होगे आप भी एक ही बात है स्वामी अरणन जी कि अगर है गंशा तो हमारी उनकी एक ही बात है आपका एक्जित पोल क्या कहता है हमारा एक्जिट पॉल यह कहता है कि सबसे ज्यादा सीठें इंडिया गडबंधन उत्तर पर्देस में जीतेगा मैंने अपना इंटर्णल भी सर्वे कराया है और वो भी बहुत बर्चड करें बता रहा है इसमें क्या बेबाद है एक्जिट पॉल ने अपना चार सो सही करने के लिए कितनी गिंदी बढ़ाई है दोनों से क्योंकि पीडिये में भी आदिया वादी है मैंने कई मोकों पर कहा जब आप लोग फील्ड में सवाल ये पूछते थे सवाल फेस का नहीं है दिल और दिमाग अच्छा होना चाहिए कौन पूछ रहा वाई अपना पढ़श दे दो कहा छिप करके पूछ रहा ये चुना बात बात करेंगे हम लोग अभी कोई चर्चा नहीं